दोस्तों, अगर आप भी अपने क्रेडिट कार्ड से पैसा निकालना चाहते हैं और आप सोचते हैं कि बहुत ही आसान है पैसा निकालना अपने क्रेडिट कार्ड से, तो गाइज ये आप बहुत बड़ी गलती कर रही हैं सोच के, क्योंकि गाइज कुछ दिन पहले ना मैंने एचडीएफसी बैंक के क्रेडिट कार्ड से एटीएम में जाके पैसा निकाला था और भाई सच बताऊं बाद में जो मुझे फटका लगाना गाइज वो मुझे ही पता है। तो गाइज आप कभी ये गलती कभी मत करना। अगर आपको कभी जरूरत पड़ती है इमरजेंसी में, कभी-कभी हो सकता है कि आपके अकाउंट में इतना बैलेंस नहीं रह पाता है जिसकी वजह से आपको इमरजेंसी में एटीएम से में जाकर जो है पैसा निकालना पड़ता है। लेकिन अगर आप क्रेडिट कार्ड का यूज करते हैं ना एटीएम में जाकर पैसा निकालने के लिए, तो भाई बहुत बड़ी गलती आप कर रहे हो। अब देखिए मैं आपको समझाने का ट्राई करता हूं और फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपना थोड़ा माइंड यूज करके, दिमाग का यूज करके आप फ्री में भी पैसा निकाल पाएंगे और बिल्कुल जेन्युइन एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अब देखिए गाइज यहां पर ना एचडीएफसी बैंक का क्रेडिट कार्ड मैं यूज कर रहा हूं, तो एग्जांपल मैं आपको एचडीएफसी बैंक का दूंगा। अब मान के चलिए एग्जांपल के तौर पे यहां पर दो अलग-अलग टर्म एंड कंडीशंस है। अब मान के चलिए आपने पांच हजार रुपए निकाले हैं अपने एटीएम में जाके क्रेडिट कार्ड से। अब यहां पर बैंक बोलता है कि भाई मंथली जो मैं चार्ज करूंगा, यानी कि आपसे इंटरेस्ट लूंगा 2.5%, यानी कि 2.5%, ठीक है। अब अगर मान के चलो आप पांच हजार रुपए निकालते हो ना, तो भाई 2.5% बनता है एक सौ पच्चीस रुपए, ठीक है। लेकिन बैंक बोलता है कि भाई या तो 2.5% होना चाहिए या फिर मिनिमम पांच सौ रुपए होना चाहिए, तो जो भी ज्यादा अमाउंट रहेगा ना वो हम आपसे चार्ज करेंगे। इट मींस कि अगर पांच हजार पे एक सौ पच्चीस रुपए चार्ज लगते हैं 2.5% के हिसाब से, तो भाई बैंक उसको ना लेके मिनिमम जो यहां पर पांच सौ रुपए है ना अमाउंट पेनल्टी की, तो वहां पर आपसे पांच सौ रुपए चार्ज करेगा हर महीने के हिसाब से। अब आप सोचो कि आपने पांच हजार रुपए निकाले और पांच सौ रुपए आपने उसकी पेनल्टी दी, और अगर आप उसको मल्टीप्लाई बारह में करेंगे, एक साल में बारह महीने होते हैं, तो भाई कुल मिला के ना छह हजार रुपए आपके लग जाते हैं इस हिसाब से। अब आप सोचो कि पांच हजार रुपए निकाले और अगर आप एक साल में उस पेमेंट को जमा करते हैं तो भाई आपको देना पड़ता है उसमें छह हजार रुपए एक्स्ट्रा, यानी कि कुल मिलाकर ग्यारह हजार। साथ ही साथ में अट्ठारह परसेंट जीएसटी भी आपको अलग से देना पड़ता है। इसके अलावा दोस्तों अब मान के चलिए कि आपने ना चालीस हजार रुपए अपने क्रेडिट कार्ड से निकाल लिए, तो इस कंडीशन में आपको मिनिमम पांच सौ रुपए देने की जरूरत नहीं है, फिर आपसे बैंक चार्ज करेगा 2.5%, कुल मिला के बनता है भाई एक हजार रुपए। और अगर आप एक हजार रुपए को जो है मल्टीप्लाई करेंगे बारह में, एक साल में बारह महीना होता है, तो भाई आप सोचो कि पूरा का पूरा ना बारह हजार रुपए आपसे एक्स्ट्रा लिए जाते हैं अगर आप पूरा एक साल में पेमेंट करते हो तो। इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है। चलिए बात करते हैं कि अगर एटीएम में जाकर आपको क्रेडिट कार्ड से पैसा नहीं निकालना है तो क्या तरीका है। गाइस देखिए मार्केट में बहुत सारी आपको एप्लीकेशन मिल जाती है, कुछ एप्लीकेशन आपको ऐसी भी मिल जाती है जो एपीके फाइल में होती है, यानी कि आपको थर्ड पार्टी के थ्रू बहुत सारी ऐप ऐसी है गाइस जो मार्केट में है बट वो गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है। लेकिन मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि कभी भी आप ऐसी एप्लीकेशन का यूज कभी मत करना जो आपको गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल ना हो, क्योंकि दोस्तों गूगल प्ले स्टोर पर वही एप्लीकेशन अवेलेबल होती है जो बिल्कुल सिक्योर एंड सेफ होती है, जो गूगल की टर्म एंड कंडीशंस को फॉलो करता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। बहुत सारे यूट्यूब पर आपको वीडियोस मिल जाएंगी जहां पर आपको बताया जाएगा कि भाई एक भी पैसा आपको नहीं देना है, आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, अपने फोन पर डाउनलोड करने के बाद आप जो है क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स को फिलअप करो और आप आसानी से अपना पैसा निकाल पाएंगे। लेकिन गाइस सोचिए कि आजकल मार्केट में बहुत ज्यादा स्कैम चल रहा है, फ्रॉड हो रहे हैं। अब आप सोचो कि अगर आप किसी एप्लीकेशन को अपने क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स को शेयर करते हैं और मान के चले कि कभी भगवान ना करे आपके साथ में आज बहुत बड़ा फ्रॉड हो जाए तो फिर आप क्या करोगे। इसलिए गाइस बहुत सारी जो है ट्रस्टेबल एप्लीकेशन मार्केट में अवेलेबल है, जैसे आपने देखा होगा पेटीएम हो गया, फोन पे हो गया, इसके अलावा अमेजोन पे, फ्री रिचार्ज, और इसके अलावा एच डी एफ सी बैंक का भी खुद का ऐप है जिसका नाम है पेज ऐप, और इसके अलावा गाइस एक बहुत ही कमाल की ऐप है इजी माई डील। और गाइस मैं आपको बता दूं कि यहां पर ना लगभग मैं सभी एप्लीकेशन का यूज कर चुका हूं, तो ज्यादातर एप्लीकेशन का यहां पर जो चार्ज है वो भाई यहां पर है ढाई से साढ़े तीन परसेंट मंथली का, जो कि बहुत ही ज्यादा हाई है। लेकिन गाइस इसमें से जो सबसे बेस्ट एप्लीकेशन मुझे लगा पर्सनली वो है इजी माई डील। तो गाइस इजी माई डील से आप कैसे जो है बिना किसी चार्जेस के, हालांकि चार्ज लगता है बट अगर आप थोड़ा सा अपना माइंड का यूज करेंगे, दिमाग का यूज करेंगे तो भाई आप अपना ना चार्जेस बचा पाएंगे और आप बहुत ही आसानी से अपने क्रेडिट कार्ड से पैसे निकाल पाएंगे और डायरेक्टली आप उस पैसे को अपने बैंक खाते में ट्रांसफर कर पाएंगे। अब दोस्तों आपको एक काम करना है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और वहां पर मैं आपको इस एप्लीकेशन का लिंक दे दूंगा। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे ये आपको ऐप स्टोर पर लेके जाएगी या प्ले स्टोर पर लेके जाएगी। अब आपको सबसे पहले इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है इजी माई डील। उसके बाद आप इसको सिंपली ओपन करेंगे। गाइस जब भी आप इस ऐप को ओपन करते हैं ना, आपको इसको अलाउ करना है, परमिशन देनी है और आपको क्लिक करना है यहां पर लेट्स गेट स्टार्टेड। और गाइस ये ना मेड इन इंडिया एप्लीकेशन है, बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर है, बिकॉज यहां पर ना ये एप्लीकेशन आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से यहां पर बिल्कुल अप्रूव्ड है, तो आपको बिल्कुल भी घबराने की कोई जरूरत नहीं है। तो यहां पर हम क्लिक करते हैं लेट्स गेट स्टार्टेड। उसके बाद आपको करना है यहां पर साइन अप। आपको सबसे पहले यहां पर अकाउंट बनाना होगा, बहुत ही सिंपल है। साइन अप करेंगे, यहां पर आपको अपना पूरा नाम को एंटर कर लेना है। उसके बाद आप करेंगे यहां पर नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद आपको यहां पर अपना मोबाइल नंबर को एंटर कर लेना है। अब आपको जनरेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। अब आपके नंबर पर ना यहां पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड। उस ओटीपी को आप यहां पर फिलअप करेंगे और वेरीफाई नाउ के ऊपर क्लिक कर देंगे।
वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी, जिसको हम जीमेल आईडी भी कहते हैं, ईमेल आईडी यहाँ पर एंटर कर लेंगे और यहाँ पर आपको क्लिक करना है जनरेट ओटीपी। अब गाइज आपके जो ईमेल आईडी है ना उस पर एक ओटीपी जाएगा, वन टाइम पासवर्ड। तो चलिए हम अपनी जीमेल आईडी को यहाँ पर ओपन करते हैं। यहाँ पर हमारे पास ओटीपी आ चुका है तो हम इस ओटीपी को वहां पर फिलअप करेंगे। ओटीपी फिलअप करने के बाद आप यहाँ पर वेरीफाई नाउ पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर ना आपका इस तरीके से यहाँ पर साइन अप हो जाएगा। अब गाइज आपको सबसे पहले एक बात ध्यान रखना है, अगर आपको यहाँ पर ज्यादा बेनिफिट चाहिए तो आपको यहाँ पर अपनी फुल KYC कंप्लीट करवानी है। KYC करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे नजर आएगा मोर का एक ऑप्शन है, क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन है कंप्लीट योर KYC। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे दो टाइप्स की गाइज यहाँ पर KYC है, एक है मिनी KYC। मिनी KYC में आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं वो आपको यहाँ पर नजर आ जाएंगे और फुल KYC में आपको क्या क्या यहाँ पर फायदे मिलते हैं वो आपको यहाँ पर नजर आ जाएंगे। अगर आप KYC नहीं करते हैं तो आपको यहाँ पर जो है क्या लिमिटेशन देखने को मिल जाती है वो आप एक बार चेक कर लेना। तो अभी हमें यहाँ पर फुल KYC करनी है तो हमें फुल KYC के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना पैन नंबर को एंटर कर लेना है और जो भी पैन नंबर के ऊपर नाम है आप फुल नेम एंटर करेंगे, इस बॉक्स को टिक करेंगे और नीचे से सबमिट कर देंगे। अब यहाँ पर गाइस हमारा मिनी KYC कंप्लीट हो चुका है और मिनी KYC आपका पैन कार्ड से ही कंप्लीट हो जाता है। अब हमें अगर फुल KYC करनी है तो नीचे आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है complete your full KYC, click here. जैसे आप क्लिक here करते हैं यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर को एंटर कर लेना है, बॉक्स को टिक करेंगे और वेरीफाई नाउ के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब जो भी मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ में लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी आएगा आधार कार्ड की तरफ से, यूआईडीएआई की तरफ से, उस ओटीपी को आप यहां पर फिलअप कर देंगे। उसके बाद आपको यहां पर वेरीफाई करना होगा, वेरीफाई नाउ। अब आपको यहां पर थोड़ा सा वेट करना है। अभी यहां पर आपकी जो है congratulation your full KYC is completed, यानी कि हमारी फुल KYC यहां पर कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद हम करेंगे यहां पर जो है स्टार्ट ट्रांजेक्टिंग। अब यार दोस्तों इस एप्लीकेशन में बहुत सारे फीचर आपको मिल जाते हैं, लेकिन गाइस जो हमारा सबसे काम का फीचर है वो है क्रेडिट कार्ड से पैसा बैंक में ट्रांसफर करना। तो यहां पर एक ऑप्शन है पे वाया क्रेडिट कार्ड, जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपको यहां पर पेमेंट करने के दो ऑप्शन नजर आएंगे। पहला है बैंक अकाउंट में आप डायरेक्ट पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, दूसरा है यूपीआई आईडी में आप ट्रांसफर कर सकते हैं। यूपीआई आईडी में आप एक दिन में पांच हजार ही ट्रांसफर कर पाएंगे, लेकिन अगर आप फुल KYC कंप्लीट करवा लेते हैं तो आप एक दिन में अपने बैंक खाते में 95,000 यानी कि पिचानवे हजार तक पैसा ट्रांसफर कर पाएंगे। और सबसे कमाल की बात यह है गाइस कि अगर आप फुल KYC करवाते हैं तो यहां पर मात्र एक परसेंट आपसे चार्ज दिया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि आपको फ्री में करना है। अब गाइस फ्री में ऐसे करना है, अब देखिएगा यहां पर मेरे पास एक क्रेडिट कार्ड है अमेजोन पे आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड। अगर मैं यहां पर ना कोई भी ट्रांजैक्शन करता हूं गाइस, यहां पर मुझे फ्लैट एक परसेंट का कैशबैक मिलता है इस कार्ड पर, ठीक है। अगर मैं अमेजोन पे से कोई शॉपिंग करता हूं अमेजोन के एप्लीकेशन से, तो अमेजोन कार्ड पर मुझे तीन से पांच परसेंट का कैशबैक मिल जाता है। अब आप अपने क्रेडिट कार्ड पे ऑफर चेक कर लेना कि क्या आपको ऑफर मिलते हैं, तो उसके हिसाब से भाई अगर मैं बात करूं एक परसेंट अगर मुझे चार्ज लग रहा है और एक परसेंट मुझे कैशबैक वापस मिल रहा है तो मेरा काम सारा फ्री में हो जा रहा है ना। तो यहाँ पर जो है मुझे अपने बैंक खाते में पैसा भेजना है तो मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर इंटर बैंक अकाउंट। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना जो है सबसे पहले बैंक अकाउंट नंबर को एंटर कर लेना है, आईएफएससी कोड एंटर करेंगे, अकाउंट होल्डर का नाम एंटर करेंगे जिसका नाम से बैंक खाता है, कितना पैसा आप ट्रांसफर करना चाहते हैं अमाउंट को एंटर कर लेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों मुझे फिलहाल एक हजार रुपए की जरूरत है तो मैंने यहाँ पर एक हजार रुपए अमाउंट एंटर कर लिया है। उसके बाद आपको करना है प्रोसीड के ऊपर क्लिक। अब यहाँ पर दोस्तों एक बार आप चेक कर लेंगे कि आपने जो भी अकाउंट की डिटेल्स को फिलअप किया है वो सही होना चाहिए, एक बार आप चेक कर लेना। अब यहाँ पर देखिए अलग अलग ऑप्शंस है, एक है क्विक ट्रांसफर। यहाँ पर जो है गाइस क्विक ट्रांसफर में 1.5% आपको देना पड़ता है और यहाँ पर तीन घंटे के अंदर अंदर जो है आपका पैसा आपके बैंक खाते में आपको मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर लेजी ट्रांसफर है 1.2%, जो बिजनेस डे होते हैं जिस दिन बैंक ओपन रहते हैं उस दिन जो है आपका यहाँ पर जो हॉलीडे नहीं होना चाहिए, आपका इजीली ट्रांसफर हो जाता है, 1.2% लगता है। इसके अलावा यहाँ पर एक ऑप्शन है स्लो ट्रांसफर और यहाँ पर एक परसेंट देना पड़ता है और दो बिजनेस डे में आपका यहाँ पर जो है पैसा ट्रांसफर हो जाता है। गाइज बिजनेस डेज का मतलब होता है जिस दिन कोई छुट्टी ना हो, फेस्टिवल ना हो, सैटरडे संडे ना हो, उस दिन को छोड़कर बाकी डेज में जो है काउंट करे जाएंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो जैसे अभी हमें स्लो ट्रांसफर चाहिए, एक परसेंट लग रहा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आपको किस तरीके से पेमेंट करनी है, जैसे क्रेडिट कार्ड है तो हम यहाँ पर क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट कर लेते हैं। अभी यहाँ पर दिखा रहा है कि भैया यहाँ पर एक हजार ग्यारह रुपए अस्सी पैसा में देना है, यानी कि ग्यारह रुपए अस्सी पैसा इसलिए गाइज क्योंकि दस रुपए यहाँ पर चार्ज है और यहाँ पर एक रुपए अस्सी पैसा यहाँ पर जीएसटी है, टैक्स है, तो कोई दिक्कत नहीं है, मात्र मुझे ग्यारह रुपए अस्सी पैसा देना पड़ रहा है। तो यहाँ पर करूंगा पे। पे करने के बाद गाइज यहाँ पर देखिएगा आपको अपना क्रेडिट कार्ड को लिंक करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर सिंपली कार्ड्स के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपने कार्ड की डिटेल्स को फिलअप करना होगा, जैसे कि कार्ड होल्डर नेम क्या है, कार्ड का नंबर क्या है, expiry month year, CVV number, और उसके बाद आप करेंगे पे के ऊपर क्लिक। पे करने के बाद गाइज देखिएगा थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। अब आपके नंबर पर जो है बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड। तो आप एक बार चेक कर लेना ओटीपी को और यहाँ पर अमाउंट भी चेक कर लेना कि बिल्कुल एक हज़ार ग्यारह रुपये है, बिल्कुल ओके है। ओटीपी डाल के सबमिट कर देंगे। जैसे गाइज मैंने यहाँ पर सबमिट किया ना, अब आप देखेंगे यहाँ पर जो है मेरा पेमेंट प्रोसेसिंग में चला जाएगा। तो अभी गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर दिखा रहा है कि भैया आपका जो पैसा है ना वो आपको कब तक ट्रांसफर हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है 21 तारीख ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक आपका पैसा आपके बैंक खाते में इजीली ट्रांसफर हो जाएगा, सेटलमेंट हो जाएगा। तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, आप बिल्कुल थोड़ा सा वेट करेंगे, पैसा आपके बैंक खाते में इजीली ट्रांसफर हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, वीडियो को लाइक जरूर कर दें, अपने दोस्त यारों के साथ में इस वीडियो को जरूर शेयर करें। और अगर आपका कोई सवाल है या आपका कोई सजेशन है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।